Chlorophyceae, तो यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं हम Chlorophyceae डिस्कस करना स्टार्ट कर रहे हैं। Chlorophyceae जो है हमारा ग्रीन एल्गी की क्लास है, क्लियर। तो यहाँ पे स्टार्ट करें हम, तो यहाँ जैसे देखेंगे आप सिंपली ऑब्जर्व भी कर रहे हैं, जो भी आपको यहाँ पे विजिबल है डायग्राम्स, ये सारे के सारे डायग्राम जो है हमारे किसके हैं, जैसे यहाँ पे हमारा क्लैमिडोमोनास दे रखा है, यहाँ वॉलवॉक्स दे रखा है, स्पायरोगायरा हो गया, चारा हो गया। तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो है हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं, they are belongs to the class of algae that is Chlorophyceae. अब Chlorophyceae यहाँ पे क्यों आया? Because of the presence of chlorophyll. तो क्लोरोफिल जो पिगमेंट है उसी से ही आया फाइसी एल्गी, ठीक। तो क्लोरोफिल कंटेनिंग एल्गी जो है वो हमारे क्या हो गए, ग्रीन एल्गी हो गए। और ये डिफरेंट एग्जांपल हो गया, रिपीट कर दूं जैसे यहाँ कि हमारा क्लैमिडोमोनास हो गया, वॉलवॉक्स हो गया, स्पायरोगायरा एंड चारा। तो ये डिफरेंट एग्जांपल्स हो गए हमारे। अब इनके, इनमें क्या करेक्टरिस्टिक है Chlorophyceae में, वो हम देखते हैं। तो फर्स्ट स्टार्ट करें तो यहाँ जो Chlorophyceae जो यहाँ अपीयर नहीं हो रहा है आपको, वहाँ हम बात करें, एक सेकेंड टूल्स ऑन कर लें पहले, आ, एक सेकेंड, यस टूल्स ऑन हो गए। तो फर्स्ट थिंग तो ग्रीन एल्गी है, तो यहाँ पे क्या होगा, ग्रीन कलर डोमिनेंट होगा, ठीक। ग्रीन कलर डोमिनेंट होगा, डोमिनेंट क्यों होगा? Because of chlorophyll A. तो क्लोरोफिल ए का जो कलर है, मेनली कलर जो है वो ग्रीनिश पिगमेंट फॉर्म करते हैं, और इसीलिए हमें देखने को मिल रहा है यहाँ जो डिफरेंट एग्जाम्पल है वहाँ पे ग्रीन अपीयर हो रहा है। फिर जो यहाँ पे हम बात करें, यहाँ पे क्लोरोफिल के अलावा क्लोरोफिल ए और बी प्रेजेंट है मेजर पार्ट में पिगमेंट के, उसके साथ साथ अनदर पिगमेंट प्रेजेंट है that provide the orange, that provide orange colour, that provide orange colour to carrot. ये कैरेट को ऑरेंज कलर प्रोवाइड करता है, लेकिन यहाँ पे ये जो है लेस अमाउंट होने के कारण यहाँ पे शो नहीं होगा। डोमिनेंसी किसकी, ग्रीन कलर की है, इसीलिए हमें ये अपीयर के साथ में कैरोटिनॉइड पिगमेंट भी प्रेजेंट है जो कि एसेसरी पिगमेंट है। Plant body is thallus like, यहाँ प्लांट बॉडी जो होगी, प्लांट बॉडी जो होगी थैलस लाइक होगी। उसके साथ साथ यहाँ पे हर तरह के स्ट्रक्चर मिलेंगे हमें, यूनिसेलुलर मिलेगा, कॉलोनियल मिलेगा, फिलामेंटस मिलेगा। यूनिसेलुलर में जो एग्जाम्पल हमें गिवन है वो हमें गिवन है एग्जाम्पल किसका गिवन है, यहाँ पे क्लैमिडोमोनास का एग्जाम्पल गिवन है। किसका, क्लैमिडोमोनास का, ठीक। उसके साथ साथ कॉलोनियल मीन्स जो कॉलोनीज फॉर्म करते हैं वो हमारे हो गए क्या, वॉलबॉक्स, और फिलामेंटस जो फॉर्म होता है वो हमारा स्पायरोगायरा का फॉर्म होता है, ठीक। यहाँ एक इंपॉर्टेंट बात बोलना चाहूँगा, आपको बताना चाहूँगा कि क्लैमिडोमोनास आप यहाँ Chlorophyceae में एल्गी में पढ़ रहे हैं, लेकिन क्लोरोफाइस सॉरी क्लैमिडोमोनास जो है वो आप एल्गी में पढ़ रहे हैं, और क्लैमिडोमोनास जो है बट ये आता किसमें है, ये आता है हमारे प्रोटिस्टा में आता है। इन केस अगर किसी भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठ रहे हैं तो वहाँ पे अगर आपसे आता है Chlamydomonas belong to which kingdom, then you will tick on the Protista. क्यों? क्योंकि हमने जो kingdom class class kingdom classification use कर रहे हैं, हम जो यूज़ कर रहे हैं वो वाइटेकर यूज कर रहे हैं। वाइटेकर ने क्या बोला, जितने भी यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है वो कहाँ आएँगे, प्रोटिस्टा में आएँगे। और ये हमारा क्या है, यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, क्लियर, जिसमें पिगमेंट प्रेजेंट है, ठीक। पिगमेंट प्रेजेंट इसके अकॉर्डिंग हमने इसे एल्गी में ही पढ़ रहे हैं, और एल्गी में आता भी है, इसे जनरली हर जगह आपको एल्गी में ही मिलेगा, लेकिन उसके अकॉर्डिंग वाइटेकर के अकॉर्डिंग और जो फॉलोअप है किंगडम का वो वाइटेकर हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ है। सिंपली आप बुक में आप जो है पढ़ भी सकते हो, आप सेकेंड चैप्टर में वाइट, वाइटेकर क्लासिफिकेशन के बाद जो आपको पेज गिवन है एनसीईआरटी में, वहाँ आपको इजीली मिल जाएगा कि जो क्लैमिडोमोनास है, क्लोरेला है जो है, वो यूनिसेल एल्गीज जो हैं वो सारी की सारी किंगडम प्रोटिस्टा में आएंगी, ना कि एल्गी में आएंगी, ठीक। ये क्लैरिफिकेशन वहाँ गिवन है आपको, लेकिन यहाँ बुक में जिसका एक्सप्लेनेशन है क्लैमिडोमोनास का वो Chlorophyceae में भी गिवन है, ठीक। तो ये बात हो गई कि हमारे पास थ्री डिफरेंट फॉर्म में Chlorophyceae मिलेगा, यूनिसेलुलर में मिलेगा, कॉलोनियल मिलेगा एंड फिलामेंटस स्ट्रक्चर मिलेगा। उनके एक एक एग्जाम्पल भी हमें गिवन है। अब नेक्स्ट बात की तरफ बढ़ते हैं हम। अब यहाँ पे जो हमें गिवन है फिर से, अ, यहाँ पे chlorophyll, carotenoid, chlorophyll and carotenoid are localise in chloroplast. तो ये दोनों जो पिगमेंट्स है वो प्रेजेंट कहाँ होंगे, ये तो हमें पता है कि कहाँ प्रेजेंट होंगे, क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होंगे। क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है, क्लोरोप्लास्ट में होता है। तो ये जो स्ट्रक्चर्स हैं, ये जो स्ट्रक्चर्स दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ डायग्राम में, वो सभी जो स्ट्रक्चर्स हैं वो क्या है, क्लोरोप्लास्ट स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक। अब इनका जो शेप है क्लोरोप्लास्ट का वो अलग-अलग है। क्लोरोप्लास्ट का जो शेप है वो अलग-अलग मिलेगा आपको, कहीं मिलेगा डिस्क्वायर शेप जैसे प्लांट में मिलता है, कुछ जगह प्लेट लाइक मिलेगा, ठीक, रेटिकुलेट मिलेगा रेक्टेंगुलर शेप में जिसमें ऑइडोगोनियम जो है एल्गी इसमें मिल जाएगा आपको। कप शेप स्ट्रक्चर यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर ही रहे हो क्लैमिडोमोनास में, एंड स्पायरोगायरा मिल जाएगा आपको फिलामेंटस शेप स्ट्रक्चर में जो मिला, ये आपको रिबन शेप स्पायरल स्ट्रक्चर जो मिला ये कौन सा है आपका स्पायरोगायरा मिला। तो क्लोरोप्लास्ट जो है डिफरेंट डिफरेंट एल्गीज में डिफरेंट शेप में मिलेगा, ठीक। तो ये डिफरेंट जो शेप्स हैं वो दे रखे हैं, उसके साथ साथ स्पायरल में आपको एग्जांपल दे रखा है, कप शेप में एग्जांपल दे रखा है, रेटिकुलेट में एग्जांपल दे रखा है, क्लियर। तो ये हो गया ग्रीन एल्गी। और ग्रीन एल्गी में जो है, अ, ग्रीन कलर कहाँ से आया, क्लोरोफिल से आया। और क्लोरोफिल कहाँ लोकेटेड है, क्लोरोप्लास्ट में। अब नेक्स्ट हम बात करें ग्रीन एल्गी की। ग्रीन एल्गी में मेनली हम बात करें स्टोर फूड रिजर्व मटेरियल की बात करें या, तो यहाँ पे जो है हमें मिलेगा, फर्स्ट मिलेगा क्या, एक तो यहाँ पे स्टार्च गिवन है और क्या गिवन, पायरेनॉइड। तो फर्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पायरेनॉइड से स्टार्ट करते हैं दोबारा से। Pyrenoid are absent in other member of plant kingdom. Pyrenoid जो मिलेगा सिंपली सिर्फ हमें एल्गी में ही मिलेगा। और ये क्या प्रोटीनियस स्ट्रक्चर्स हैं जो कि स्टार्च ग्रैनुल को सराउंड करते हैं, जैसे यहाँ गिवन भी है। Pyrenoid act as centre of carbon dioxide fixation to increase the efficiency of photosynthesis. तो ये क्या है, प्रोटीनियस स्ट्रक्चर है जो कि क्या एक्ट क्या करेंगे, act as the centre of carbon dioxide fixation. ठीक, क्या करें, कार्बन फिक्सेशन कर रहे हैं। और ये कहाँ लोकेट होंगे पायरेनॉइड? पायरेनॉइड होंगे स्ट्रोमा ऑफ क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में प्रेजेंट होंगे। ठीक, यहाँ पे आपको दे भी रखा है कि पायरेनॉइड ये यहाँ प्रेजेंट है। ठीक, और ये आपका जो एग्जाम्पल है किसका है, ये क्लोरोप्लास्ट का रखा है, आपको शो कर रखा है। ठीक, फिर आगे हम बात करें रिजर्व फूड मटेरियल जो है यहाँ पे is mostly starch and around और सराउंड बाय पायरेनॉइड, ये प्रेजेंट। उसके साथ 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 यहाँ क्या प्रेजेंट है, ऑयल ड्रॉपलेट्स भी प्रेजेंट होंगे जो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करके निकाले भी गए हैं। यहाँ पे जो है एक्सट्रैक्ट करके उन्हें निकाला भी गया बॉयल करके। क्लियर, तो यहाँ हम बात करें स्टोरेज रिजर्व मटेरियल की बात करें तो मेनली जो हमें समझना है यहाँ पे वो क्या है, स्टार्च और पायरेनॉइड है। पायरेनॉइड क्या है, एक तरह से सराउंड करता है किसको, स्टार्च को करता है, और उसी से उसी से जो फॉर्म हो रहा है उसी से आ, क्या हो रहा है, सॉरी फॉर्म नहीं, उसी से क्या हो रहा है, फोटोसिंथेसिस में हेल्प मिल रही है। अब नेक्स्ट पेज की बात करें, यहाँ पे आ, बता रखा है कि आ, जो यूजेस हैं इसके एल्गी के, कौन से, ग्रीन एल्गी के। Algae in spacecraft, algae use होती है स्पेस क्राफ्ट में, कौन सी एल्गी यूज होती है, एल्गी क्लोरेला। क्लोरेला जो है एल्गी जो है यूज होती कहाँ पे, स्पेस क्राफ्ट में यूज होती है। क्यों यूज होती है, to provide oxygen for the astronaut. ये क्या करेगा, जो वहाँ जो वहाँ जितना ग्रो करेगा, ग्रो करके जो भी एस्ट्रोनॉट कार्बन रिलीज कर रहे हैं उसको ये कंटिन्यूअस सर्कुलेट करता जाएगा और उससे क्या होगा कि वहाँ ईजिली सर्वाइव करेंगे। To consume the carbon dioxide exhaled by them, spacecraft में जो एस्ट्रोनॉट्स हैं जितना एक्सहेल्ड करेंगे या जो अदर एक्टिविटीज होंगी उससे जो वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड का इमिशन होगा वो सारा का सारा जो है ये क्या करेगा, कन्वर्ट कर देगा ऑक्सीजन में। ठीक, potential source of food energy, उसके साथ ग्रीन एल्गी जो है potential source of food energy भी है। ठीक, अब फिर से वो चीज़ थोड़ा रिपीट हुआ बैक पेज की, यहाँ इस बॉक्स की बात करें, mostly starch around pyrenoid and some time oil droplets जो हैं वो प्रेजेंट हो गए as a reserve food material. तो यहाँ पे ये पेज जो है हमारा वो कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट पेज की अगर हम बात करें, नेक्स्ट पेज पे हम आ जाएं, आगे हमारा ये जो है Chlorophyceae का ये लास्ट पेज है और इसमें हमें गिवन क्या है, इसमें हमें गिवन है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। क्या गिवन है, vegetative reproduction, asexual reproduction and sexual reproduction, ये तीनों हम जानते हैं। वेजिटेटिव में क्या होगा कि सिंपली एक जो बॉडी पार्ट है, वेजिटेटिव पार्ट है जो है वो ब्रेक डाउन होगा। ब्रेक डाउन होके जो है उस वो ब्रेक ब्रेक डाउन होगा, ब्रेक डाउन होके इंडिविजुअल सर्वाइव। जैसे यहाँ पे हम बात करें type of fragmentation, type of fragmentation क्या, the end wall grows inward, end wall grow हुई, इन ग्रोथ हुई और यहाँ पे ब्रेक हो गया। अब ब्रेक होने के बाद ये जो है ऐसा नहीं डंप हो जाएगा, डिकम्पोज हो जाएगा। जैसे हमारी बॉडी से अगर कोई पार्ट ब्रेक होता है, जैसे हमारी फिंगर्स ब्रेक हो गई, सेपरेट हो गई हमारी बॉडी से, तो ये क्या हो जाएंगे, डिकम्पोज हो जाएंगी। वो एरिया जो है सिंपली कुछ मेडिसिन यूज़ करने से या जो है वो एरिया जो है कुछ टाइम बाद अपने आप वहाँ पे इंजरीज ख़त्म हो गई या वुंड जो होगा उससे वो ख़त्म हो जाए। उसके अलावा जो पार्ट रिमूव हुआ है वो डिकम्पोज हो जाएगा। लेकिन भैया इसके इस, इसकी बात करें भैया किसकी, एल्गी की। तो यहाँ जो है ये अलग होने के बाद ये इंडिविजुअली सर्वाइव करेंगे, ग्रो होंगे, सेल डिवीजन होगा, उसके थ्रू वो सर्वाइव करते रहेंगे। अब बात करें असेक्सुअल, यहाँ पे क्या है, जू स्पोर्स प्रेजेंट है। क्या होंगे, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू स्पोर्स फॉर्म होंगे। मीन्स एक जो सिंगल बॉडी है वो सिंगल बॉडी बिना किसी और की हेल्प लिए, बिना किसी और की हेल्प लिए जो है वो क्या करेंगे, वो अपनी बॉडी के अंदर जो है स्पोर्स फॉर्म करेंगे। उन स्पोर्स को जब भी फेवरेबल कंडीशन मीन्स मॉइस्चर मिलेगा और ह्यूमिड मॉइस्चर के साथ ह्यूमिड एनवायरनमेंट मिलेगा, तब ये क्या करेंगे, जर्मिनेट होंगे। जर्मिनेट होने के बाद एल्गी फॉर्म करेंगे। जैसे अभी मैंने बताया कि, जैसे अभी हम बात करें, ये बात अभी हमने की प्रीवियस वीडियो में बात की है, तो जो भी हमारे सराउंडिंग है इस टाइम, जैसे रेनी सीजन है और हम देखें कि हमारे सराउंडिंग में कहीं भी जहाँ वाटर ज़्यादा अमाउंट प्रेजेंट है या मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है, उन एरिया, वो एरियाज ग्रीनिश हो जा रहे हैं। क्यों हो जा रहे हैं? क्योंकि जो स्पोर्स हैं वो एयर में प्रेजेंट है, सॉइल के ऊपर प्रेजेंट है और उनको मॉइस्चर मिल गया और क्लाइमेट भी ह्यूमिड है, तो ये जर्मिनेट होंगे, जर्मिनेट होके ग्रो करेंगे और ग्रीनिश अपीयरेंस भी हमें शो करेंगे। अब हम बात करें लास्ट की बात करें, लास्ट टॉपिक भी है Chlorophyceae का हमारा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वहाँ पे गैमीट के अकॉर्डिंग हम इनको क्लासीफाई करते हैं। जैसे हमारे पास एक होता है आइसोगैमस, यहाँ पे क्या होगा, चाहे मेल गैमेट की बात करें फीमेल गैमेट की बात करें, हमें पता नहीं चलेगा कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है। हाँ, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट को जब हम स्टडी करेंगे उनके, तब हम बता सकते हैं कि भैया ये जो है ये वाला पार्ट जो है मेल है और ये वाला पार्ट फीमेल है। क्यों? क्योंकि मॉर्फोलॉजिकली वो दोनों स्ट्रक्चर सिमिलर होंगे, उनमें कोई डिफरेंस ही नहीं होगा। ठीक, फिर एनआइसोगैमस की बात करें, एनआइसोगैमस में क्या होगा, एक जो होगा फीमेल जो होगा वो बड़ा होगा और मेल जो होगा वो स्मॉल होगा। ठीक, दोनों में लोकोमोटरी अपेंडेज प्रेजेंट होंगे, यहाँ फ्लैजिला दिख रहा है आपको, दोनों में लोकोमोटरी प्रेजेंट होगा, दोनों लोकोमोट करेंगे। ठीक, फिर एक और हमारे पास ऊगैमी टाइप क्या है, इसमें क्या होगा, एग जो होगा लार्जर होगा, स्पर्म जो होगा स्मॉलर होगा। एग जो है हमारा लार्जर होगा और वहीं स्पर्म की बात करें वो हमारा स्मॉलर होगा, लेकिन एग हमारा जो होगा नॉन मोटाइल होगा। इस केस में ऊगैमी में क्या होगा कि नॉन मोटाइल होगा। वहीं स्पर्म की बात कर लें तो यहाँ पे क्या होगा, स्पर्म जो है मोटाइल होगा। ठीक, और उसके साथ साथ हम दोनों केस की बात करें, यहाँ एनाइसोगैमस और यहाँ बात करें ऊगैमी की बात करें, तो इन दोनों केसेस में हम एक चीज़ देखते हैं कि फीमेल का साइज बड़ा है। किसका साइज बड़ा है? फीमेल का साइज बड़ा है। क्लियर। और सिंपली अगर ह्यूमन सेल की बात करें तो ह्यूमन ओवरी की, ह्यूमन ओवरी में जो एग सेल है वो लार्जेस्ट सेल है, स्पर्म सेल स्मॉलेस्ट सेल है। उसके पीछे रीज़न क्या है, स्पर्म सेल हमेशा स्मॉलेस्ट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि भैया इनको लोकोमोट करके मेहनत करके पहुंचना होता है कहाँ तक, एग तक।
और जाके फिर वहाँ फर्टिलाइज करेंगे, ठीक। और एग के साइज बड़ा क्यों है? एग का साइज बड़ा इसलिए कि जब तक ये दोनों फर्टिलाइज नहीं होंगे, फर्टिलाइज जब फर्टिलाइज होंगे, जब फर्टिलाइज हो जाएंगे या फर्टिलाइज होने से पहले इसे सर्वाइव तो करना है। सर्वाइव कब करेगा? जब इसके पास large amount of stored reserve material होगा। तो इसलिए फीमेल सेल जो है वो क्या करते हैं, हाई अमाउंट में रिजर्व फूड मटेरियल कंटेन करते हैं और वो रिजर्व फूड मटेरियल जो है उन्हें हेल्प करता है सर्वाइव होने में, क्लियर। इसलिए इनका साइज बड़ा होता है। तो यहाँ पे जो रिप्रोडक्शन का पोर्शन है, चाहे वेजिटेटिव हो, सेक्सुअल हो और असेक्सुअल हो, वो सारा हमारा कंप्लीट हो गया। इसके साथ साथ जो है हमारा जो ये टॉपिक है Chlorophyceae, ये भी कंक्लूड हो गया। अब जो नेक्स्ट अपलोड करूँगा मैं आपको करूँगा फियोफाइसी पे करूँगा, क्लियर। तो ये कंप्लीट हो गया हमारा।